Hello hello welcome to the video and if you want to become wildlife veterinarian, अगर आप Wildlife veterinarian बनना चाहते हैं, आप ज़ू में काम करना चाहते हैं, आप ज़ू में जाकर के डॉक्टर बनना चाहते हैं और एनिमल्स का ट्रीटमेंट करना चाहते हैं, जो वाइल्ड लाइफ एनिमल्स होते हैं उनका ट्रीटमेंट करना चाहते हैं, then you can become wildlife veterinarian या फिर zoo veterinarian. बहुत ही ईजिली उसका प्रोसेस है, मैं आपको पूरा एक्सप्लेन करता हूँ इस वीडियो में। और उसकी कितनी Salary होती है, कौन से कॉलेजेस में आपको एडमिशन लेना होगा अगर आपको zoo veterinarian बनना है तो, तो इसका क्या पूरा प्रोसेस है, क्या Pros है, क्या Cons है, ये भी आपको बताऊंगा। कैरियर ग्रोथ कैसी होती है, जॉब लगती है या नहीं लगती है, गवर्नमेंट में कितना पैसा मिलता है, प्राइवेट में कितना पैसा मिलता है, सब कुछ हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में। देखो, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो Wildlife veterinarian या zoo veterinarian की जो फील्ड है, जो एनिमल डॉक्टर, ये जो फील्ड है, इसमें आपको अगर सबसे पहले आपको बता दूं कि अगर आपको ये बनना है तो आपको आपके जो इंटरेस्ट है वो ज़रूर होना चाहिए आपका। Because अगर अगर आपका इंटरेस्ट नहीं है तो कोई भी मतलब सेंस नहीं निकलेगा। सबसे पहले आपको बता दूं कि आपको वाइल्ड लाइफ जो एनिमल्स हैं उनके साथ आपको बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल होना पड़ेगा। सबसे पहले आपको बता दूं इसमें एलिजिबिलिटी क्या है, तो आपको सबसे पहले बैचलर, जो Bachelor degree होती है वेटनरी की, वो सबसे पहले आपको करनी पड़ेगी। Bachelor degree कौन सी होती है? B V S C. B V S C की डिग्री आपको करनी पड़ेगी। अब ये डिग्री आप कैसे करेंगे? ये डिग्री करने के लिए आपको नीट एग्ज़ाम जो है उसको क्वालिफाई करना पड़ेगा। जो मेडिकल एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है ना नीट का, उसको क्वालिफाई करेंगे तो आप वेटनरी कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं। तो आपको पहले बी वी एस सी की डिग्री करनी है बैचलर की। उसके बाद आपको अगर Wildlife veterinarian बनना है तो आपको एक मास्टर डिग्री कोर्स करना पड़ेगा बैचलर डिग्री के बाद में। तो आप मास्टर डिग्री वाला कोर्स कर सकते हैं। Bachelor degree आपकी हो गई वेटनरी की, उसके बाद आपको मास्टर डिग्री का कोर्स करना है वाइल्ड लाइफ वेटनरी में। उसके बाद ही जाकर के आप ज़ू में काम कर सकते हैं एज ए veterinary doctor. तो आपको क्या करना है, पहले bachelor degree of veterinary sciences, फिर master degree of veterinary sciences. अब आप बोलेंगे कि सर ये तो काफ़ी लंबा प्रोसेस है, इसमें कितना टाइम लगेगा? तो इसमें देखो, जो Bachelor degree है उसमें आपको पाँच साल लगेंगे, Bachelor degree लेने में आपको पाँच साल लगेंगे, और जो मास्टर डिग्री है उसमें आपको एक से दो साल लग सकता है। तो ये आपको जो टोटल प्रोसेस है ये सिक्स टू सेवन ईयर्स में आपका कंप्लीट होगा। तो आपको अगर Wildlife veterinarian बनना है और आपको सही में आपका पैशन है तो आप लोग को सिक्स टू सेवन ईयर्स देने पड़ेंगे अपने। इसके बाद आप पूछेंगे कि सर कितनी Salary मिलेगी और क्या इसमें Scope है, तो आपको ये बता दूं कि इसमें गवर्नमेंट जॉब्स भी है और प्राइवेट जॉब्स भी है। ऐसा नहीं है कि अगर आपका ज़ू में सिलेक्शन नहीं हुआ ये इतना पढ़ने के बाद तो फिर आप क्या करेंगे। इसमें जो है काफ़ी ज़्यादा रिसर्च भी आजकल हो रही है। जितने भी ज़ू एनिमल्स है उसका रिसर्च सेंटर अलग अलग से बने हुए हैं और वहाँ पर आपके Wildlife veterinarian को रिक्रूट करा जाता है। इसके अलावा आपको बता दूँ कि जितने भी Wildlife veterinarian हैं तो उनका उनकी पढ़ाई के दौरान उनको उसकी फीड की नॉलेज दी जाती है कि उनको क्या फीड देना है। तो काफ़ी सारी ऐसी कंपनी हैं जो एक्चुअली में Wildlife veterinarian को जॉब देती है बिकॉज उनको फीड की पूरी नॉलेज होती है। तो ये भी एक Scope हो गया। काफ़ी सारे अलग अलग Scope है, प्राइवेट सेक्टर में भी, गवर्नमेंट सेक्टर में भी।
अब मैं आपको सैलरी की बात करता हूँ, सैलरी कितनी मिलती है? तो जो गवर्नमेंट सेक्टर होता है उसमें स्टार्टिंग में आपको fifty to sixty thousand rupees salary मिलती है। बट ये ऐसा नहीं है कि इतनी सैलरी रहेगी, आगे आने वाले टाइम में इससे भी ज़्यादा सैलरी हो सकती है बिल्कुल। तो कितनी सैलरी होती है अप्रॉक्सीमेटली? अप्रॉक्सीमेटली जो सैलरी होती है, एक मिनट रुकिए, अप्रॉक्सीमेटली जो हमारे पास सैलरी होती है वो आप मान सकते हैं कि नाना करके नाना करके आप बोल सकते हैं कि फिफ्टी थाउजेंड से लेकर के सेवेंटी थाउजेंड तक की सैलरी आपको देखने मिलती है, ठीक है। तो ये जो ये जो मैं आपको सैलरी बता रहा हूँ ये इनिशियल सैलरी है, बट मैंने काफ़ी सारे ऐसे Wildlife veterinarian देखे हैं जो कि अभी फील्ड में काम कर रहे हैं और उनकी जो सैलरी है वो वन पॉइंट फाइव लाख तक भी है। तो ये जो आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपको जैसे जैसे एक्सपीरियंस होगा वैसे वैसे आपको सैलरी भी इंक्रीज़ देखने मिलेगा। अब मैं आपको बात करता हूँ कि कौन से कॉलेजेस में आपको एडमिशन लेना पड़ेगा। तो अगर आपने बैचलर डिग्री कर ली है, बैचलर डिग्री आप कहीं से भी कर सकते हैं। तो बैचलर डिग्री जो होती है वेटनरी की वो आप कहीं से भी ले लीजिए। उसके बाद आपको करना है मास्टर्स डिग्री Wildlife वेटनरी में। तो मास्टर डिग्री करने के लिए हर कॉलेज में वाइल्ड लाइफ वाला कोर्स अवेलेबल नहीं है। अपने इंडिया में एक्चुअली में कुछ बहुत ही चुनिंदा कॉलेजेस है जहाँ पर ये कोर्स अवेलेबल है। मैं आपको एक बार लिस्ट दिखा देता हूँ, एक बार मैं आपको लिस्ट दिखा देता हूँ। यहाँ पर ये देखो, यहाँ पर आपको दिख रहा है, देखो ये, ये जो आपको दिख रहा है, here are some of the top government colleges offering masters of veterinary sciences in basically wildlife. तो आपको यहाँ पर आप देख रहे हैं ये सारे जो कॉलेजेस हैं यहाँ पर आप वाइल्ड लाइफ वेटनरी का कोर्स कर सकते हैं। अभी जो मैं पर्सनली जिनको जानता हूँ कॉलेजेस को, उसमें आपको बता दूँ जबलपुर का जो कॉलेज है, जो हमारा एन डी वी एस यू जो होता है एम पी के अंदर, एम पी जो मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश के अंदर जो जबलपुर है वहाँ पर एक वेटनरी कॉलेज है। तो वहाँ पर आपको master degree in wildlife sciences आप कर सकते हैं वहाँ से, और वो बहुत ही बढ़िया कोर्स है। अगर आप वो करते तो आपको बहुत अच्छा एक एक्सपोजर आपको देखने मिलता है, बिकॉज काफ़ी सारे जो साइंटिस्ट है वाइल्ड लाइफ में वो वहीं से ग्रेजुएट होके निकले हैं। तो ये एक इंस्टीट्यूट जो है मुझे पता है। इसके अलावा मैं आपको एक और इंस्टीट्यूट का नाम बताता हूँ, Tamil Nadu veterinary and animal science university Chennai. तो आप इसमें भी जा कर के अपनी wild life, wild life nutrition की डिग्री कर सकते हैं। तमिलनाडु, ये देखिए आप, आपको यहाँ पर दिख रहा होगा Tamil Nadu veterinary and animal science university Chennai. तो आप यहाँ पर भी अपनी वाइल्ड लाइफ वेटनरी की डिग्री कर सकते हैं। तो ये मैंने आपको कुछ स्कोप के बारे में बताया, और आपको एक इसकी एक Cons, मतलब आपको एक नेगेटिव बात अगर बतानी हो तो ये बता सकता हूँ कि इसमें इनिशियली जो आपको पैकेज मिलता है वो इतना लुक्रेटिव नहीं होता। अगर आप सोचेंगे कि मुझे ज्वाइनिंग में ही आपको 1.5 लाख या 2 लाख तक का पैकेज मिले, तो ऐसा वाइल्ड लाइफ में नहीं, जनरली हम नहीं देखते। आपको शुरुआत में सिक्सटी सेवेंटी थाउजेंड तक ही मिलेगा, ठीक है। तो आपको ये बात अपने बात अपने दिमाग में लेके चलनी है that you will get around sixty to seventy thousand.
बट इसमें जो आप बोल सकते हैं कि एक तरीके से जॉब सेटिस्फेक्शन और जिसको भी पैशन है वाइल्ड लाइफ में काम करने के लिए, उसके लिए बेस्ट कोर्स है, ठीक है। तो आप लोग जितने भी लोग पूछ रहे थे कि कैसे बनते हैं wildlife veterinarian, so I think so this is the this is the answer for your question, है ना। सो आई थिंक सो मैंने यहाँ पर सारे क्वेश्चंस को आंसर कर दिया है। And thank you so much for watching the video. और अगर आपको कोई भी डाउट आता है कि भाई कैसे बनते हैं Wildlife Veterinarian, या फिर और कोई भी डाउट है, अभी मैंने इसमें सैलरी बता दी है, Pros and Cons सब कुछ डिस्कस कर लिया है मेरे हिसाब से। सो आई थिंक सो कोई भी डाउट आता है आप बताइए मुझे, ठीक है। मैं यहीं पर हूँ, आप कमेंट करिए and I will be there. Thank you so much for watching this video.